ऐसे शब्द जिनके बिना अंग्रीजी बोलने की आप सोच भी नहीं सकते। पर नए हैं, पहली बार इस ख्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लिजे चानल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को जरूर दबा लीजेगा ताकि जब भी हमारी खोई नहीं क्लास आए आपको पता लग जाए, इसके साथ ही आप जोर सकते हैं, हमार में जानकारी पाने के लिए और भी धेरो कुछ चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास तो मैं बता दूँ आपको ये जो शब्द में आपको कराने वाली हूं इनके बिना अंग्रेजी बोलने की सोच तो नहीं ही सकते हैं साथ ही इनको पहचानने का एक अलग अंदाज है ये शब्द जाददर आपको वाक्य के अंत में ही देखने को मिलेंगे कहां मिलेंगे वाक्य के अंत में देखने को मिलेंगे ये सारे शब्द आपको कैसे हैं कौन से हैं कैसा इस्तमाल है चलिए देखते हैं वाक्य का अंत होता हुआ दिखेगा मी यानि की मुझ ह मुझे या मुझे से वाक्य के अंत में अगर आपको दिखता है मुझे या मुझे से तो आपको अनुवाद करते वक्त जरूर से जरूर इस्तमाल कर लेना है मी शब्द का जैसे उसने मुझे बताया मुझे दिख गया आपके वाक्य में तो आपको अंत में मी का इस्तमाल कर ल तो आपको अनुवाद करते वक्त लास्ट में, अन्त में क्या इस्तमाल करना है, मी शब्द का इस्तमाल करना है, उसने मुझे बताया, he told me, उसने मुझे सिखाया, she taught me, आपने मुझे दिया था, you had given to me, उन्होंने मुझे उपहार दिया, they gifted me, अगर आपको हिंडी वाले वाक्यों में दिखता है, तुम्हे तुमसे या आपको, क्या दिखता है, तुम्हे तुमसे या आपको, तो अनुवाद करना है आपको, वाक्य के अंत में आपको दिखना होगा, you, अंग्रेजी अनुवाद जो करेंगे वाक्य का, उसके अंत में आ आपको पहार देंगे, we will gift you, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, I will teach you, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, I will teach you, रानी ने तुमसे कहा था, रानी हैड टोल्ड यू, ये आपको परिशान करेगा, I will trouble you, ये आपको परिशान करेगा, I will trouble you, अगला है, us, ये आपको वाकिक के अंत में तब इस्तेमाल करना है, जब आपको हिंदी वाकिय में दिखेगा, हमें या हमसे, क्या दिखेगा, हमें या हमसे, तो बाग एके अंत में आपको अनुवाद करते वक्त किसका इस्तमाल करना है अस शब्द का यू एस पढ़ते हैं इसको अस जैसे उसने हमें सूचित किया शी इनफॉर्म्ड अस उन्होंने हमें दान दिया दे डोनेटिड अस रानी ने हमें सिखाया रानी टॉट अस यहां हमें नुकसान पहुचा सकता है इट कैन हर्ट अस यहां हमें नुकसान पहुचा सकता है इट कैन हर्ट अस यहां हमें नुकसान पहुचा सकता है It can hurt us आगे बढ़ते हैं अगला शब्द है them इसका इस्तमाल आपको वाक्य के अंते में तब करना है जब आपको हिंदी वाक्य में दिखेगा उन्हें या उनसे क्या दिखेगा उन्हें दिखेगा या तो उनसे दिखेगा तो अनुवाद जब करेंगे तो अनुवाद करते वक्त अंग्रेजी में इस्तमाल करेंगे them शब्द का किसका इस्तमाल करेंगे? them शब्द का मैं उन्हें सूचित करूंगा I will inform them हमने उनसे पूछा we asked them हमने उनसे पूछा we asked them उसने उन्हें उपहार दिया she gifted them उसने उन्हें उपहार दिया she gifted them इससे उन्हें तकलीफ हो सकती है it can hurt them इससे उन्हें तकलीफ हो सकती है it can hurt them अगला शब्द है him ये वाक्य क्यांत में तब इस्तमाल करना है जब आपको हिंदी वाले वाक्य में दिखेगा उसे या उससे क्या दिखेगा उसे या उससे चली इस्तमाल देखते हैं मैं उससे पूछूंगी I will ask him मैं उससे पूछूंगी I will ask him आप उससे बात कर सकते हैं You can talk to him हम उससे पूछ सकते हैं We can ask him ये उससे तकलीफ पहुचा सकता है It can hurt him अगर आपको वाक्य में दिखे जाएगा उससे या उससे तो वाक्य क्यानत में आपको इस्तमाल करना होगा हर लेकिन एक बात ध्यान रखने वाली है वो ये कि हर शब्द का इस्तमाल सिर्फ महिला यानि की फीमेल के लिए ही करेंगे ठीक है चलिए देखते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे उसने उसे बताया she told her आप उससे पोच सकते हैं you can ask her वे उसे बुला लेंगे they will call her ये उसे परिशान करेगा it will trouble her आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपको कि क्या इस्तेमाल करना है क्विक से रिविजन के साथ आपको इस्तेमाल करना है मी शब्द का जब आपको वाक्यों में दिखे जाए मुझे या मुझे से और मी का इस्तेमाल भी कहा करना है जब आपको वाक्य के अंत में इस्तेमाल करना है मी अगया बाद समझ में मी का इस्तेमाल होगा वाक्य के अंत में जब हिंडी वाले वाक्य में आपको दिखे गा मुझे या मुझेIZे यू शब्द का इस्तेमाल तब करें वाक्य के अंत में अगर आपको दिखेगा हमें या हमसे तो वाक्य क्यंत में आप इस्तमाल कर लेंगे असका, किसका इस्तमाल करेंगे असका, आगे बढ़ते हुए अगर आपको हिंदी वाले वाक्य में दिखेगा उन्हें या उनसे तो अनुवात करते वक्त वाक्य क्यंत में इस्तमाल करेंग उसे या उससे अगर आपको हिंदी वाले वाक्य में दिखे, साथ ही ये वाक्य जो हो, वो किसी पुरुष के लिए इस्तमाल हो रहा हो, तो वाक्य के अनुवाद करेंगे हिमका, किसका इस्तमाल करेंगे हिमका, उसे या उससे दिखे, और वाक्य के, ये वाक्य में दिखे, औ और ये वाक्य जो है किसी महिला के लिए उपयोग हो रहा हो तो वाक्य के अंतर में अनुवाद करते वक्त इस्तमाल कर लेंगे हर का। आगे बात समझ में तो ये सारे ऐसे शब्द हैं जिनका श्तमाल आपको करना है कहां वाक्य के अंत में कब जब आपको हिंदी में पर्टिकुलर्ली जो मैंने आपको शब्द बताएं वो दिख जाएं तो अनुवाद करते वक्त वाक्य के अंत में इन शब्दों का श्तमाल हो राइट साफ होगे बात so yes guys ये थी आज की class उमीद है class आपको समझ आई उमीद है class आपको पसंद आई class कैसी लगी comment करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा जल्दी से मुझे comment करके बताईए class आपको कैसी लगी class बढ़िया लगी class को करिये like करिये share channel को subscribe अगर अभी तक नहीं किया है तो किस चीज का इंतिजार कर रहे हैं जल्दी से कर लीजे साथ ही अगर आपको घर बैठे अंग्लेजी सीखनी है वो भी बिल्कुल free of cost यानि की zero पैसे कोई पैसे नहीं तो आपको मंगवा लेना होगा basic plus spoken English की course basic plus spoken English course एक 15 दिनों की course है जो कि free course है आप इसको घर बैठे कर सकते हैं अभी तक लाखों लोगों ने इस course को करके benefit उठाए हैं आप आपकी बारी है देर मत करिये जल्दी से टेलिग्राम नंबर पर आप message लिकर के भेजिए कि मुझे basic plus spoken English की course चाहिए और इसकी e-book भी available है in case अगर आपको e-book भी चाहिए क्योंकि किताब भी होती है e-book अगर आपके पास होगी और course होगा तो आप साथ मिला करके बहतरीन तरीके से फाइदा उठा सकते हैं पढ़ सकते हैं तो इस course और इसकी e-book को मंगवाने के लिए टेलिग् करना होगा mini spoken English course इसकी e-book को मंगवाने के लिए भी आपको टेलिग्राम करना होगा टेलिग्राम कैसे करेंगे टेलिग्राम पर कैसे ढूनेंगे भई टेलिग्राम पर लिखेंगे बी बैंकर हम लोग मिलेंगे आपको वहाँ पर बी बैंकर education solution के नाम से यह देखिए नीचे नाम लिख रखा है बी बैंकर education solution यह official channel है मेरे नाम से भी कई लोगों ने channel बना रखे हैं तो वो बिल्कुल ही fake है तो एक जमेदार चात्र बनिए और जमेदार चात्र बनने के साथ आप जो है channel सही channel का चुनाव करिए ठीक है आप इस link के जरीए आ सकते हैं इस link के जरीए आ आप आएंगे तो आप सीधे सीधे official page पर land होंगे आप इस number के जरीए आएंगे तो भी official page पर land होंगे और आप जो है join बटन को क्लिक करके join कर सकते हैं हमारी इन तीनों किताबों की updates प्राप्त करने के लिए साथ ही हमारी कोई भी paid course join करने के लिए चाहे premium spoken English का course हो basic English grammar का course हो basic English reading का course हो इन मेंसे कोई भी course अगर आपको करनी है तो आपको telegram पर पूछना होगा कि भई इस course की अगली batch जो है वो कभी शुरू हो रही है जब आपको पता चल जाए batch शुरू हो रही है in case अगर आपको join करना हो तो आप definitely join कर सकते हैं course को अगर आपको लगता है कि नहीं बेश दीजे कि मुझे free course चाहिए तो आपको वो भेश दिया जाएगा ध्यान रखेंगे जब भी आप message करें उससे 12-40 घंडों का वक्त लग जाता है आपको reply मिलने में तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर message कर दिया है निश्चिन्थ हो जाएं आपको reply जरूर जरूर म झाल